Students, class 6th, history, chapter 1, what, where, how and when. आप पहली बार हिस्ट्री पढ़ने जा रहे हो एक अलग बुक के अंडर, क्योंकि अभी तक आप पढ़ते थे ईवीएस, उसमें हिस्ट्री नहीं थी। तो अब आप हिस्ट्री पढ़ोगे तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे चैप्टर जो हमारा फर्स्ट है, उसमें आप सबसे पहले पढ़ोगे व्हाट, यानी कि पास्ट आया कहाँ से, क्या है पास्ट, कैसे आया और कब आया। ये पूरा इस चैप्टर का आपका कंक्लूजन है। सबसे पहले ऊपर आपको एक छोटी सी क्वेश्चंस दिया हुआ है कि रशीदा है, रशीदा न्यूज़पेपर बैठ के पढ़ रही है, उसने एक हेडलाइन देखी 100 ईयर एगो। उस हेडलाइन को देख के वो थोड़ी सी हैरान हो गई कि could anyone know what had happened so many year ago, कि इतने सालों पहले वो चीज़ हुई है, ये किसी को पता भी है। तो आप जब कल की खबर पढ़ते हो तो रेडियो न्यूज़पेपर में पढ़ते हो, लास्ट ईयर की जो खबर पढ़ते हो तो किससे पता चलता है कि अच्छा ऐसा हुआ था, कोई आपको याद दिलाता है कि पिछले साल ऐसा हुआ था। But what about long long ago, जब आपको बहुत पुरानी खबर जाननी हो, पुरानी चीज़ को पहचानना हो, पता लगाना हो, तब आप क्या करते हो, हिस्ट्री को पढ़ते हो। तो हिस्ट्री में जब आप पढ़ा पढ़ते हो तो आपका नेक्स्ट टॉपिक आता है कि what can we know about the past. आपको पास्ट के बारे में क्या-क्या पता है। आप देखते हो पुराने लोग क्या खाते क्या थे, कौन से क्लोथ्स पहनते थे, कैसे हाउस थे, कैसे रहते थे, कौन हंटिंग करता था यानी शिकार करता था, कौन हर्डर, हर्डर मीन्स जानवरों को पालना, फार्मर्स, कौन रूलर था, प्रीस्ट कैसा था, craft persons, artist, musician, scientist, इन सब का नॉलेज जो है आपको हिस्ट्री से पता चलता है। आपको पता है पुराने ज़माने के बच्चे कौन सी गेम खेलते थे, क्या स्टोरियाँ सुनते थे, कौन से गाने गाते थे, कौन से नाटक देखते थे, ये सब हमें हिस्ट्री बताती है। वेयर डिड पीपल लिव, लोग रहते कहाँ थे, ये भी हमें हिस्ट्री से पता चलता है। देखो ऊपर लिखा भी हुआ है नर्मदा ऑन मैप 1, ये रिवर है नर्मदा। ये नेक्स्ट पेज, पेज नंबर 2 पर मैप 1 है, वहाँ आपको लोकेशन मैं बताऊंगी। जो नर्मदा रिवर थी, कहते वहाँ पर बहुत सालों पहले यानी कि several hundred thousand years ago, वहाँ पर लोग नर्मदा नदी के किनारे में रहते थे। और जो रहते थे वो लोग क्या-क्या करते थे, गैदरर थे, यानी कि चीज़ों को इकट्ठा करते थे, भोजन संग्रहण जिसे कहते हैं हिंदी में, यानी कि जो भी जंगल से मिला उसको गैदर करके अपने पास रख लेते थे। और उसके बाद वो अच्छे से जानते थे कि कौन सा प्लांट जो है जंगल में मिलता है, जिसकी हमें रूट्स खानी चाहिए, फ्रूट्स खाने चाहिए, जो भी फॉरेस्ट से मिलता था वो सब चीज़ें वो गैदरिंग करके अपने घर में रख लेते थे। उसके बाद है उसी नदी के किनारे, नर्मदा रिवर के किनारे ही कुछ लोग हंटिंग भी करते थे, यानी शिकार भी करते थे एनिमल्स का। तो अब हम पेज टर्न करेंगे और देखेंगे उस मैप को जहाँ रिवर नर्मदा शो की हुई है।
ये आपका मैप, ये है आपकी नर्मदा रिवर, आपको दिख रही होगी, यहाँ लिखा है नर्मदा रिवर। ये जो नर्मदा रिवर है ये आपको देख रही है मध्य प्रदेश से होते हुए ये गुजरात से जाते हुए अरेबियन सी में मिल जाती है। अभी जो नर्मदा रिवर है यही वो रिवर है जिसके पास जो है गैदरिंग भी कर रहे थे लोग और हंटिंग भी कर रहे थे। अब हम और भी देखते हैं कि वहाँ पे और क्या हो रहा था। अब आप ऊपर देखो, नेक्स्ट है आपका Sulemani Kirthar hills to the north west. North west मतलब पाकिस्तान की तरफ देखेंगे हम, वहाँ पर सुलेमानी और किरथार हिल आपको दिखेगा। ये देखो सुलेमानी और ये किरथार हिल्स, इन दो हिल्स में ये जो पहाड़ी इलाका जो पाकिस्तान में चला गया, जो पहले इंडिया में था, ये नॉर्थ वेस्ट की तरफ आता है। यहाँ पर कह रहे हैं कुछ वुमेन्स और मैन जो थे, इन्होंने सबसे पहले वीट और बार्ली जो है उस ग्रो करना शुरू किया आज से आठ हज़ार ईयर एगो। तो ये दो लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, नर्मदा रिवर और आपकी सुलेमानी और किरथार हिल्स। नेक्स्ट आपको कह रहे हैं कि यहीं के जो लोग थे, सुलेमानी और किरथार हिल्स के लोग, इन्होंने सबसे पहले जानवरों को पालना भी शुरू किया, जैसे शीप, गोट, कैटल, और इन लोगों ने गांव में रहना भी शुरू किया। अब आपका लिखा है कि गारो हिल्स, आपको गारो हिल्स दिख रही है नॉर्थ ईस्ट की तरफ। ये देखिए मैं आपको फिंगर से पॉइंट आउट करते हुए लिखा है गारो हिल्स। और सेंट्रल इंडिया में विंध्या, विंध्या, ये रही विंध्या। ये जो दोनों एरियाज मैंने अभी आपको दिखाए, गारो हिल्स और विंध्या, यहाँ पर सबसे पहले एग्रीकल्चर डेवलप हुआ और एग्रीकल्चर में राइस जो था वो सबसे पहले विंध्याज में ग्रो किया गया। आप देख सकते हो इस मैप में विंध्यास के साथ मैंने राइस लिखा हुआ है ताकि ये बच्चे को याद रहे। और यहाँ पर गारो के साथ मैंने लिखा है एग्रीकल्चर डेवलप्ड, यानी सबसे पहले जो एग्रीकल्चर डेवलपमेंट हुई वो गारो हिल्स और विंध्या में हुई, और विंध्या में जो है राइस प्रोडक्शन शुरू हुई सबसे पहले इंडिया में। अब आपको कह रहे हैं नेक्स्ट रिवर इंडस, ये आप देख सकते हो इंडस रिवर। पहले हमने नर्मदा रिवर पढ़ा था, अब हम इंडस पे फोकस करेंगे। इंडस की ट्रिब्यूटरी आप देख सकते हो पांच, झेलम, चिनाब, ब्यास, रावी, सतलुज। ये पांचों नदियां जो पंजाब बना है इन्हीं पांचों नदियों से बना है। अब ये जो ट्रिब्यूटरीज हैं ये हमारे एरियाज़ में काफ़ी सालों से फॉलो फ्लो करती हैं। 4700 ईयर एगो, इतने सालों पहले इंडिया में जो सबसे पहले सिटीज़ फ्लरिश हुई, यानी जो शहर बने, वो ज़्यादातर बैंक ऑफ these reverse, ये जो पांच नदियां मैंने आपको दिखाई, इंडस और इसकी ट्रिब्यूटरी, इसके आसपास ही हमारे अर्लीस्ट सिटीज़ जो है फ्लरिश हुए इन्हीं रिवर्स के बैंक पे, यानी किनारों पे।
Twenty five hundred year ago Ganga और उसकी ट्रिब्यूटरी के आसपास भी जो है सिटीज़ डेवलपमेंट हुई। आप देख सकते हो नेक्स्ट रिवर गंगा और गंगा की जो ट्रिब्यूटरीज हैं उसके बैंक में भी जो है डेवलपमेंट हुई, डेवलप हुई सिटीज़। आप यहाँ देख सकते हो गंगा रिवर, ये गंगोत्री से निकलते हुए उत्तराखंड से होते यूपी में आती है और इसकी ट्रिब्यूटरी आप देख सकते हो, इधर यमुना है, इधर सोन है और इधर भी रिवर्स बनी हुई है, बट नाम नहीं लिखे हैं क्योंकि अभी आपके लिए इतना जानना ही काफ़ी है। और आगे गंगा जाकर इधर से जाते हुए बांग्लादेश, जो कि उस समय इंडिया में ही था, उधर से होते हुए बे ऑफ बंगाल में जाके गिरती हैं। अब है नेक्स्ट आपका गंगा के बाद सोन। कह रहे जो उसकी ट्रिब्यूटरी है सोन, जो मैंने यहाँ पे लिखा है, ये भी जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। कह रहे पुराने टाइम में ये जो रिवर है सोन, जो कि गंगा के साउथ में है, यहीं पर ही बहुत बड़ा शहर होता था मगध, जिसे हम कहते हैं मगधा। आप ये देख सकते हो गंगा के ट्रिब्यूटरी सोन, जो कि गंगा के साउथ में है, और यहीं पर था वो शहर मगधा, जो आपने काफ़ी बार जो है सीरियल्स में देखा होगा, चाणक्य वाले सीरियल में, चंद्रगुप्त मौर्य वाले सीरियल में। इसके जो रूलर थे बहुत ही पावरफुल थे, बहुत बड़ा लार्ज किंगडम था। नेक्स्ट है आपका people travel from one part to the subcontinent to another part. तो लोग उस समय ट्रैवलिंग करते थे हिल्स के थ्रू, हाई माउंटेन्स के थ्रू, हिमालय को क्रॉस करते हुए, डेजर्ट को क्रॉस करते हुए, रिवर्स को क्रॉस करते हुए, सीज को क्रॉस करते हुए, हर तरह से क्रॉस करते हुए डेंजरस जगह पे भी जाते थे। बट नेवर इम्पॉसिबल, मतलब ट्रैवलिंग उनके लिए कभी इम्पॉसिबल नहीं थी। उस ज़माने में लोग हर चीज़ को क्रॉस करके हुए जाते थे। ज़्यादातर मैन और वुमेन जो थे उस समय लोग मूवमेंट करते थे तीन चीज़ों के लिए, सर्च ऑफ लाइवलीहुड यानी जीने के लिए, खाने पीने की सर्च के लिए, क्योंकि सेकंड है आपका नेचुरल डिज़ास्टर। जब फ्लड, ड्रॉट इस तरह के नेचुरल डिज़ास्टर आ जाते थे उस समय भी लोग उस जगह को छोड़कर चले जाते थे। Sometime man marched in armies, जो आदमी होते थे वो आर्मीज़ में थे, तो आर्मीज़ आपको पता है कि सेनाएँ दूर दूर तक जाती हैं, क्यों? दूसरे एरियाज़ को क्वेंकर करने के लिए, यानी कि उन पर कब्जा करने के लिए। मर्चेंट्स भी ट्रैवलिंग करते थे, जो व्यापारी होते थे, बिजनेसमैन होते थे उस समय, ये अपने कारवां के साथ जाते थे, शिप्स के साथ जाते थे, जहाज़ में दूर दूर तक अपनी चीज़ों को लेकर वैल्यूएबल गुड्स को कैरी करते थे। उसके अलावा रिलीजियस टीचर जो थे, जो धार्मिक गुरु होते थे, वो भी गांव-गांव जाकर, शहर-शहर जाकर लोगों को इंस्ट्रक्शन देते थे, एडवाइस देते थे धर्म से रिलेटेड।
और फाइनली कह रहे हैं कुछ पीपल ट्रैवलिंग करते थे एडवेंचर के लिए। जैसे आजकल लोग को एडवेंचर का ज़्यादा शौक़ है, उस समय भी लोग एडवेंचर के लिए दूर दूर तक जाते थे, डिस्कवर करते थे न्यू एंड एक्साइटिंग प्लेसेस। तो all these lead to sharing of ideas between people, यानी इन सब जो लोग इधर से उधर ट्रैवलिंग कर रहे थे, जो हमने इस पैराग्राफ में पढ़ा, इनकी वजह से ही पूरी दुनिया में जो आइडियाज़ थे वो शेयर हुए आपस में सभी लोगों के। नेक्स्ट पैराग्राफ देखते हैं। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है नेम्स ऑफ द लैंड, यानी इंडिया का नाम इंडिया कैसे पड़ा या भारत कैसे पड़ा। आप देखो, सबको पता है इंडिया के दो नाम हैं, कुछ लोग इंडिया कहते हैं, कुछ लोग भारत कहते हैं। ऊपर आपकी बुक में लिखा हुआ है कि जो इंडिया है वो नाम इंडस से आया। इंडस मतलब हमारी सिंधु नदी, जिसे हम संस्कृत में सिंधु कहते हैं, हिंदी में भी सिंधु कहते हैं और इंग्लिश में उसे इंडस कहते हैं। जो ईरान और ग्रीस के लोग थे, अगर आपने कोई मैप में देखा होगा एटलस में, तो ईरान और ग्रीस के जो लोग थे, जिन्हें ईरानियंस एंड ग्रीक्स कहा जाता है, ये लोग आए थे इंडिया में नॉर्थ वेस्ट के थ्रू 2500 ईयर एगो, यानी कि गुजरात से और महाराष्ट्र की तरफ से आए थे। और ये लोग जो थे फैमिलियर थे इस नदी से, इंडस नदी से, क्योंकि उधर से ही इंडस नदी दिखती थी, सबसे पहले मिलती थी उन्हें। और ये लोग इंडस को हिंदोस कहते थे या इंडोस कहते थे, ये इंडस नहीं कहते थे। तो हिंदोस और इंडोस की वजह से हमारे देश का नाम पड़ गया इंडिया, क्योंकि जो नदी सबसे पहले उनको मिली वो थी इंडस नदी। इंडस मतलब जो नदी है उसके हिसाब से हमारा नाम पड़ गया इंडिया। और भारत, भारत कैसे पड़ा? एक ग्रुप होता था लोगों का जो कि नॉर्थ वेस्ट में रहता था, उस ग्रुप का नाम भारत था और इसका नाम ऋग्वेद में भी मेंशन किया हुआ है। आपको पता है हिंदू धर्म की चार किताबें हैं, उसमें जो पहली है वो ऋग्वेद है, उसमें भी इस ग्रुप का नाम मेंशन किया हुआ है। और संस्कृत में भी इसके बारे में जो ये बुक है ऋग्वेदा संस्कृत में लिखी हुई है, और इस बुक में इस भारत जो ग्रुप ऑफ पीपल था जो नॉर्थ वेस्ट में रहते थे उनकी वजह से इसका नाम भारत पड़ गया। Finding out about the past. अब हमें पास्ट के बारे में पता कैसे चला? आप नीचे एक फ़ोटो देख सकते हो, ये मैन्युस्क्रिप्ट है जो हाथों से लिखी हुई है, पर लिखी किस पे है इसके बारे में हम यहाँ देखेंगे। आपकी बुक में लिखा हुआ है ये जो मैन्युस्क्रिप्ट है ये पाम लीफ के ऊपर लिखी गई है। जो पेज आपको दिख रहा है, पाम जो होता है एक पेड़ होता है, उसके जो पत्ते होते हैं उसके ऊपर ये मैन्युस्क्रिप्ट लिखी हुई है। मैन्युस्क्रिप्ट का डेफिनेशन भी आपका साइड में दिया हुआ है, आप यहाँ देख सकते हो। यहाँ पे लिखा हुआ है मैनू जो है लैटिन वर्ड्स हैं, जिसका मतलब होता है हैंड, यानी हाथों से स्क्रिप्ट। आपको पता है कोई भी चीज़ लिखते जब हैं तो जब कोई चीज़ हाथों से लिखी होती है उसे मैन्युस्क्रिप्ट कहते हैं। डेफिनेशन ऊपर दी हुई है, ये देख सकते हैं आप।
तो पाम लीफ पे लिखी जाती थी और पाम लीफ के अलावा बार्क ऑफ अ ट्री, एक पेड़ की जो छाल होती है, बार्क होती है, उस पर भी लिखी जाती है और उस पेड़ का नाम है बिर्च, जो कि सिर्फ हिमालयज़ में मिलता है। तो ये दो चीज़ें थी हमारे पास, एक पाम लीफ और एक bark of a tree known as the birch. तो ये दो पाम लीफ और बिर्च की बार्क, इन पे ही ये मैनुस्क्रिप्ट्स लिखी जाती थी। ये मैनुस्क्रिप्ट जो थी काफ़ी सारी तो इंसेक्ट्स खा गए, कुछ डिस्ट्रॉय हो गई, जो थोड़ी बहुत बची है टेम्पल्स में और मोनेस्ट्रीज़ में। मोनेस्ट्री आपको पता है जो बौद्ध धर्म के मंदिर होते हैं, वहाँ पर ही बची हुई है थोड़ी बहुत, जिसे लोग अब देख सकते हैं। और इस बुक्स में काफ़ी सारी बातें लिखी होती है रिलीजियस के बारे में, जो कि प्रैक्टिस होती थी उस ज़माने में, उस समय के जो राजा थे उनकी लाइफ, मेडिसिन्स के बारे में, साइंस के बारे में। आगे आपको कह रहे हैं कि कुछ एपिक्स हैं हमारे पास जो कि संस्कृत में लिखी हुई हैं, other were in Prakrit language and Tamil, यानी तीन भाषा में एपिक्स हमारे पास हैं जो कि मैनुस्क्रिप्ट के अंदर आती हैं क्योंकि वो हाथों से लिखी हुई थी। तो संस्कृत लैंग्वेज आपको पता है, प्राकृत जो लैंग्वेज है वो उस समय के आम जनता बोलते थे, क्योंकि संस्कृत जो थी वो ब्राह्मणों की भाषा थी, राजाओं की भाषा थी, पर आम जनता की भाषा जो थी, जो लैंग्वेज थी वो प्राकृत थी। और तमिल आपको पता ही है, साउथ की लैंग्वेज जो आज भी है। तो इन तीन लैंग्वेजेस में मैनुस्क्रिप्ट काफ़ी मिली हैं। नेक्स्ट हम हिस्ट्री की स्टडी करते हैं इंस्क्रिप्शन से। आप फोटो देख सकते हो, ये पत्थर पर, यानी कोई भी हार्ड सरफेस, मेटल भी हो सकता है, पत्थर भी होता है, उस पर जब लिखा जाता है उसे हम कहते हैं इंस्क्रिप्शन। अब इंस्क्रिप्शन जो है, जो फोटो आपको दिख रही है, एक ओल्ड इंस्क्रिप्शन है ये two thousand two hundred fifty year ago की कंधार में मिली है, जो अब पाकिस्तान में जा चुका है, उस समय इंडिया में था। ये अशोका के नाम की है, अशोका ने ऑर्डर दिया था, उस समय इंस्क्रिप्शन लिखी गई थी। इस इंस्क्रिप्शन में जो लैंग्वेज यूज़ की गई है वो जो है टू डिफरेंट स्क्रिप्ट्स और लैंग्वेज इसमें है। ग्रीक टॉप पे लिखी गई है और अरेबिक बिलो में लिखी गई है। अब हम इंस्क्रिप्शन देखते हैं। इंस्क्रिप्शन क्या होता है? किसी भी हार्ड सरफेस पे, जैसे स्टोन और मेटल, जब इस पे लिखी जाती है तो उसे हम इंस्क्रिप्शन कहते हैं। आप फोटो देख सकते हो, ये एक पत्थर है और इस पत्थर पर लिखवाया गया है अशोका ने। तो ये जो इंस्क्रिप्शन होती है ये हार्ड सरफेस पे होती है। इसमें किंग अपने ऑर्डर लिखता है, अपनी तारीफ़ लिखता है, अपनी विक्ट्रीज़ के बारे में बताता है, जब वो बैटल्स में जो जीती थी उसने कितनी लड़ाइयाँ जीती, सब इसमें एक्सप्लेन होता है।
और जो हमें पास्ट की स्टडी करवाते हैं वो होते हैं आर्कियोलॉजिस्ट, क्योंकि इन आर्कियोलॉजिस्ट की हेल्प से ही हम पास्ट की स्टडी करते हैं। ये जितने भी ऑब्जेक्ट्स मिलते हैं खुदाई के टाइम पर, आपने देखा होगा आर्कियोलॉजिस्ट जो होते हैं वो खुदाई करवाते हैं, खुदाई के बाद कई चीज़ें मिलती हैं तो उन सब की स्टडी करते हैं और हमें हिस्ट्री के बारे में नॉलेज देते हैं। चाहे बिल्डिंग्स हो, जैसे आपको पता है <clears throat> हमारे इंडिया में बहुत सारी बिल्डिंग्स, टेम्पल्स हैं जो पुराने ज़माने के हैं, उनके पत्थर, ईंट, पेंटिंग होती है, उनमें बनी हुई स्कल्पचर बने होते हैं, उन सबसे हमें जो है हिस्ट्री का नॉलेज होता है और इन सब की स्टडी जो ये आर्कियोलॉजिस्ट करते हैं और हमें बताते हैं कि हिस्ट्री में क्या-क्या हुआ था। तो ये लोग एक्सप्लोर भी करते हैं और एक्सकवेट करते हैं, यानी कि सरफेस को खुदाई करके चीज़ें निकालते हैं। उसके अलावा इनको tools, weapon, pots, pen, ornaments, coins ये सब भी मिलते हैं खुदाई के समय। और उसके अलावा काफ़ी सारे स्टोन के बने हुए ऑब्जेक्ट्स भी मिलते हैं। कुछ बोन के बने होते हैं, हड्डियों के बने हुए, कुछ क्ले के होते हैं, कुछ मेटल्स के होते हैं। ये सारी चीज़ें जब ये निकालते हैं उससे हमें ये हिस्ट्री के बारे में नॉलेज देते हैं। यहाँ देखिए इस पिक्चर में आप देख सकते हो पॉट है, कॉइन है, सिल्वर का कॉइन है एक। तो ये सब चीज़ें जो है आर्कियोलॉजिस्ट को जब उन्होंने खुदाई की थी अंदर से चीज़ें मिली थी। जैसे मैंने आपको कहा कि बोन्स भी मिलती हैं, तो एनिमल्स की बोन, बर्ड की बोन, फिश की बोन, यानी इन सब की बोन मिलने से क्या आइडिया लगता है हमें कि पास्ट में ये सब चीज़ें लोग खाते थे। आगे आपकी बुक में लिखा हिस्टोरियंस क्या होता है। हिस्टोरियंस होता है जो स्टडी करते हैं पास्ट की, यानी कि इतिहास की पढ़ाई करते हैं, हमें इंफॉर्मेशन देते हैं कि मैनुस्क्रिप्ट कहाँ मिली, इंस्क्रिप्शन कहाँ मिली और आर्कियोलॉजी के बारे में हमें बताते हैं। तो जो स्टडी करते हैं हिस्ट्री की, पास्ट की, वो चीज़ें हमें हिस्टोरियंस बताते हैं और हम उनको हिस्टोरियंस कहते हैं। तो historians and archaeologist are like detective. तो ये एक जासूस की तरह होते हैं जो हमें पूरी जासूसी करके बताते हैं कि हिस्ट्री कैसी थी और हिस्ट्री में पास्ट में क्या-क्या हुआ था। पास्ट और मैनी, इसमें आप देखेंगे कि सबका पास्ट सेम नहीं होता। अब किंग्स जो थे, क्वींस जो थी, उनका पास्ट डिफरेंट है, फार्मर और हर्डर का पास्ट डिफरेंट है, क्राफ्ट पर्सन का पास्ट डिफरेंट है। जिसका जिसका जैसा जैसा पास्ट था उस तरह की वो लोग डिफरेंट प्रैक्टिस और कस्टम्स अपनाते थे। और आज भी आप देख सकते हो इंडिया के अलग-अलग पार्ट्स में सबके डिफरेंट कस्टम्स हैं और प्रैक्टिस है। अगर आप अंडमान निकोबार को देखोगे, ये जो आइलैंड है अंडमान, यहाँ के लोग आज भी फिशिंग, हंटिंग और फॉरेस्ट से चीज़ें कलेक्ट करके ही अपना जो है गुजारा करते हैं। और काफ़ी सारे लोग जो सिटीज़ में रहने लग गए हैं और डिपेंड रहते हैं दूसरे के ऊपर सप्लाईज ऑफ फूड। तो इसका मतलब सबका पास्ट डिफरेंट था। जैसे किंग्स हैं, उनके पास में बैटल्स थी, उन्होंने लड़ाइयाँ लड़ी थी, उनके रिकॉर्ड्स हैं, उनकी हिस्ट्रीज़ हैं, उनकी विक्ट्रीज़ के रिकॉर्ड हैं। जबकि ऑर्डिनरी जो लोग थे, चाहे हंटर हो, फार्मर हो, गैदरर हो, इनके कोई रिकॉर्ड नहीं है क्योंकि इनके रिकॉर्ड नहीं रखे जाते थे।
What do dates mean? आपने देखा होगा हिस्ट्री में डेट्स होती है, बी सी ए सी लिखा होता है। बी सी मतलब बिफोर क्राइस्ट, यानी जीसस जब पैदा हुए थे उनके बाद की जो डेट्स है उसमें बी सी लिखा जाता है, और उसके बारे में आगे हम नेक्स्ट चैप्टर में डिस्कस करेंगे। Thank you.